Hello friends, welcome back to our YouTube channel CodeWithPatel. So friend, आज के वीडियो में हम List वेरिएबल टॉपिक को कवर करने वाले हैं। देखते हैं क्या होते हैं ये List और कैसे इसे यूज करते हैं अपने Dart programming language में। So friend, without need delay let's begin. So friend, what is list? List is similar to an array which is ordered collection of the objects. Means list basically array के जैसे ही होते हैं, जिनका यूज हम करते हैं ऑब्जेक्ट को एक कलेक्शन मतलब एक साथ रखने के लिए, ताकि हम आगे चल के बड़े आराम से इस पर किसी भी तरह के ऑपरेशन परफॉर्म कर सकें। ओके, फॉर एग्जांपल, जैसे कि मुझे एक से लेकर पाँच तक के नंबर को किसी एक जगह स्टोर करना है, तो मैं यहाँ क्या करूँगा, वन टू थ्री फोर फाइव करके नंबर रिपीट करूँगा, उसको जो है सेपरेट कर दूंगा कॉमास के थ्रू, और ये हमारा बंद हो जाएगा एक बड़े ब्रैकेट के अंदर, तो ये हमारा बन जाएगा एक List. सिमिलर चीज़ हम परफॉर्म कर सकते हैं किसी डबल वेरिएबल के साथ, स्ट्रिंग के साथ, और सेम काम हम कर सकते हैं किसी क्लास ऑब्जेक्ट के साथ भी। जी हाँ, हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्लास ऑब्जेक्ट को भी एक List के अंदर रख सकते हैं, और ये काफ़ी यूजफुल रहेगा आगे आपके flutter साइकिल में। ओके, तो एक एक करके इसके उसको जो है इजीली वे में समझते हैं, कैसे कैसे इसको इनिशियलाइजेशन करते हैं, कैसे फेच करते हैं, कैसे ऐड करते हैं, रिमूव करते हैं, ऑल आउट्स ऑफ थिंग। तो आते हैं सीधे अपने dart पैड पे और कोडिंग के थ्रू इसे समझते हैं। सो फ्रेंड, सबसे पहले हम देखेंगे कैसे इसे इनिशियलाइज करते हैं। तो इनिशियलाइज करने के लिए हम यूज करेंगे List कीवर्ड का, और उसके बाद कुछ भी नाम दे देंगे, जैसे मैंने यहाँ पे सिंपल List नेम दे दिया और इक्वल टू लगा के बड़ा ब्रैकेट क्लोज और ओपन और क्लोज कर देंगे। तो ये हमारा हो गया एक सिंपल List, जिसे हम कहते हैं एम्प्टी List. इसमें कोई भी वेरिएबल्स या फिर कोई भी कलेक्शन ऑब्जेक्ट नहीं है। ओके, और उसके बाद देखिए इसे दो तरीके से हम डिफाइन करते हैं। डिफाइन करने का मतलब क्या है, इसके अंदर हम कौन-कौन से आइटम्स रखना चाहते हैं वो भी हम डिफाइन कर सकते हैं। पहला काम तो यह है कि आप इसे एज दिस छोड़ दीजिए, कुछ मत कीजिए, और सिंपल यहाँ पे कुछ भी वन टू थ्री फोर या फिर कोई भी ए बी सी डी आप यहाँ पे नाम दे दीजिए, आपका ये एक फुलफिल List बन जाएगा। लेकिन आप स्पेसिफाइड करना चाहते हैं इसके टाइप को कि आप इस List में सिर्फ इंटीजर टाइप के ही वैल्यू को रखना चाहते हैं, तो आप एक काम यहाँ पे ऐसे भी कर सकते हैं, या यूज करके इसके बाद यहाँ पे आप लिख दीजिए इंटीजर। तो ये आपका जो List है एक इंटीजर टाइप का List हो गया। सेम अगर आपको स्ट्रिंग टाइप का List बनाना है तो स्ट्रिंग टाइप का भी List आप ऐसे यूज कर सकते हैं। चलिए मैं इसको अलग से कर देता हूँ, कंट्रोल we, और इसको कर देते हैं इंटीजर ही। ओके, सॉरी, ये रहा। और यहाँ पे हम आइटम को चेंज कर देते हैं, ए लिख देते हैं, यहाँ पे बी लिख देते हैं, और यहाँ पे हम लिख देते हैं सी।
ओके, तो ये हमारा एक स्ट्रिंग टाइप का List हो गया और ऊपर वाला जो हमारा एक इंटीजर टाइप का List हो गया। ओके, और सेम काम को हम थोड़े दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं कि जो हमने इंटीजर को यहाँ स्पेसिफाइड किया है इसको जस्ट ब्रैकेट के पहले भी हम स्पेसिफाई कर सकते हैं या फिर डिक्लेयर कर सकते हैं। तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं होगा, आपको जो तरीका सही लगे आप उसे ट्राई कीजिएगा। ओके, पर हमारा काम इसके बिना भी चल जाएगा कि हम सिंपल यहाँ पे क्या करें कि नाम दे दे कोई भी नेम और उसके बाद यहाँ पे कोड, उसके बाद यहाँ लगा दिया विद पटेल। ठीक, तो ये आपका एक List हो गया। और एक बार इसे प्रिंट भी कर लेते हैं नेम को, सेमीकॉलन, और इसे रन कर दिया। ओह, हमने गलती कर दी यहाँ पे, हमने एक नाम को दो बार डिक्लेयर कर दिया। चलिए कोई नहीं, ये रहा हमारा आउटपुट CodeWithPatel. ठीक है, और ये ध्यान दीजिएगा ब्रैकेट के साथ आपको आउटपुट दे रहा है ताकि आपको समझने में आसानी हो कि ये आपका एक List ही रिटर्न हो रहा है। ओके फ्रेंड, तो इसका ये होता है इनिशियलाइजेशन पॉइंट। और साथ में मैं आपको समझाता हूँ कि Dynamic List क्या होती है। तो आपके मन में एक सवाल आएगा कि क्या हम सिर्फ सिमिलर टाइप के एलिमेंट्स को यहाँ स्टोर करा सकते हैं? जी नहीं, हम मल्टीपल टाइप्स के एलिमेंट को भी यहाँ पे स्टोर करा सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे कोई इंटीजर वैल्यू 100 भी पास कर देता हूँ, तो ये देखिएगा हमारा आउटपुट बिल्कुल सही आएगा, कोई एरर नहीं आएगा। तो इस टाइप की List को हम कहते हैं डायनेमिक टाइप List. तो डायनेमिक टाइप को आप डिक्लेयर भी कर सकते हैं, जैसे कि आपने ऊपर यहाँ पे स्ट्रिंग को, इंटीजर को डिक्लेयर कर रखा है, सेम एक टाइप होता है डायनेमिक टाइप। ओके, तो इस टाइप के जरिए आप कोई भी आइटम इसके अंदर इंसर्ट करा सकते हैं। इवन आपका डेसिमल पॉइंट भी आप यहाँ पे इंसर्ट करा सकते हैं, जो कि आपका होगा डबल टाइप का ही होगा। तो 1.2 भी हमने यहाँ पे इंसर्ट करा दिया और यहाँ पे आउटपुट में हमें 1.2 भी मिल गया बिना किसी एरर के। तो ये काम हम ऊपर कर सकते हैं? जी नहीं। अगर हम कोई List बनाते हैं और उसका टाइप डिक्लेयर कर देते हैं तो हमें सिर्फ उसी टाइप का एलिमेंट उसमें रखना पड़ेगा और हम कोई और टाइप का एलिमेंट वहाँ पे नहीं इंसर्ट करा सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे 100 इंसर्ट कराया और जैसे ही मैं इसको रन करूँगा या फिर पहले ही इसने वार्निंग दे दी, ये देखिए कि a value type of integer can not be assign to the variable type of string. ठीक है, तो इसने ये एरर आपको थ्रो कर दिया और ये सीधे इंडिकेट कर रहा है कि ये इंटीजर यहाँ पे एक्सेप्ट नहीं कर सकता, यहाँ पे सिर्फ एक स्ट्रिंग वैल्यू ही इंसर्ट करा सकते हैं आप। ओके, तो इस तरीके से आप एक List डिक्लेयर कर सकते हैं या फिर इनिशियलाइजेशन कर सकते हैं इसका। और एक टाइप होता है इसका डिक्लेयर करने का तरीका एक और होता है कि आप ये सब यूज ना करके सिंपल क्या करें, वेर यूज करें और कुछ भी, जैसे कि एड्रेस ले लिया मैंने, और एड्रेस को आप सिंपल कुछ भी यहाँ पे पुट कर दीजिए, जैसे कि एड्रेस में हमने ले लिया सिटी इस दिल्ली, ओके। और यहाँ पे आप पिन कोड भी लेना चाहेंगे, पिन कोड भी बड़े आराम से आप इसको एंटर करा सकते हैं। तो ये हर टाइप के एलिमेंट को यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेगा, ओके। तो इस तरीके से आप इसको डिक्लेयर करेंगे बहुत ही ईजिली और ये काफ़ी यूजफुल होने वाला है, ओके। सो फ्रेंड, आते हैं अपने अगले टॉपिक पे, dynamic length of the list. So इसकी अगर मैं आपसे कहूँ कि आप इसकी डायनेमिक लेंथ निकाल के बताइए, मतलब कि इसमें कितने आइटम इंसर्ट हैं, आप मुझे वो बताइए, ओके। तो पहला तरीका तो ये है कि आप जो है नॉर्मल स्टैटिक वे, जो नॉर्मल तरीका होता है किसी array से डेटा फेच करने का, वो यूज करें। मैं भी आपको उसको बताता हूँ कैसे। जैसे कि मेरे पास ये नेम वेरिएबल है और मैं इसके पहले आइटम को फेच करना चाहता हूँ या फिर दूसरे आइटम को या फिर किसी पर्टिकुलर आइटम को मैं फेच करना चाहता हूँ। तो इसके लिए देखिए इसकी इंडेक्सिंग होती है। इंडेक्सिंग में क्या होता है कि इसके इंडेक्स को डिफाइन किया गया है कि ये इंडेक्स नंबर जीरो है, जीरो, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, और उसके बाद भी अगर कुछ आइटम होंगे तो उस तरीके से बढ़ता जाएगा, zero one two three four five dot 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 infinite, जितने भी आपके इसमें आइटम होंगे उसके अकॉर्डिंग, ओके। तो मेन पॉइंट ये है कि स्टार्ट हमेशा जीरो से होता है, ना कि एक से। तो अगर आपको इसके पहले आइटम को निकालना है तो आप क्या करेंगे, वेरिएबल का नाम लिखेंगे, उसके बाद बड़े ब्रैकेट को लगाएंगे और यहाँ पे जीरो यहाँ पे डाल देंगे उसकी इंडेक्स की वैल्यू। जब आप इसे प्रिंट करेंगे तो देखिएगा आउटपुट में आपको मिलेगा सिंपल कोड, मतलब पहला वाला आपका वेरिएबल। सिमिलर आपको अगर पटेल निकालना है तो पटेल निकालने के लिए क्या करना होगा, इसके इंडेक्स को काउंट कीजिए, जीरो है ये, ये वन है, ये है टू, जो तीसरे नंबर पे है उसका इंडेक्स क्या होगा, टू। तो जैसे ही मैं इसे रन करूँगा ये निकल आएगा आपका पटेल आउटपुट के थ्रू में, ओके। और अगर मैं आपसे कहूँ कि इसकी पूरी जो है लेंथ वो निकालिए, जो डायनेमिक लेंथ है कितनी है, तो उसको निकालने के लिए आपको सिंपल क्या करना पड़ेगा, वेरिएबल का नाम लिखिए और उसके बाद डॉट लगाइए, और डॉट लगा के आपको ऑप्शन मिल जाएगा बहुत सारा, अपने कंट्रोल प्लस स्पेस करेंगे जैसे ही आपको मिल जाएगा, जैसे कि लेंथ हो गया। तो लेंथ के थ्रू क्या करेंगे, इसकी डायनेमिक लेंथ जो है आप निकाल सकते हैं। डायनेमिक लेंथ मतलब इसमें कितने आइटम्स इंसर्ट हैं, जैसे कि इसमें कितने हैं, वन टू थ्री फोर और फाइव, ठीक है। तो इसमें फाइव आइटम्स हैं तो इसने इसकी लेंथ कितनी दी, फाइव, लेकिन इंडेक्सिंग हमेशा जीरो से स्टार्ट होगी, ओके। तो इस तरीके से आप इसका डायनेमिक लेंथ निकाल सकते हैं, बेसिकली किसी का भी निकाल सकते हैं, List वन का, List का और ये एड्रेस का भी, जैसे कि मैंने एड्रेस का निकाला, और एड्रेस का क्या होगा, और इसे जैसे ही हमने इसे रन किया, ये रहा आपका आउटपुट टू। इसमें कितने आइटम है? दो ही आइटम है, एक सिटी दिल्ली और दूसरा ये पिन कोड। ओके, तो ये होता है आपका डायनेमिक लेंथ, और ये आगे चल के थोड़ा सा यूजफुल रहेगा डायनेमिक इसके जो है लेंथ निकालने के लिए, तो वो आप यूज करते रहेंगे लगातार, मान के चलिए। ओके, तो फ्रेंड आते हैं अपने अगले टॉपिक पे, fetching object from list. Okay, तो ऑब्जेक्ट फेच करने का मतलब क्या हुआ? सपोज कीजिए आपके पास एक List है और आप चाहते हैं उसके हर एक ऑब्जेक्ट को फेच करके उस पर कोई ना कोई ऑपरेशन परफॉर्म करना। जैसे कि मेरे पास कोड है, मैं कोड को लेके उस पर कुछ भी करना चाहता हूँ, मैं चाहिए सिंपल प्रिंट ही करना चाह रहा हूँ या फिर कोड को किसी और वेरिएबल के साथ कंबाइन करना चाहता हूँ, तो मुझे एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट चाहिए होगा। और List यूज करने का मतलब क्या हुआ कि मैं सारे ऑब्जेक्ट को फेच कर सकूँ वन बाय वन। तो इसके लिए सबसे अच्छा तरीका होता है लूप्स का, कि आप लूप का यूज करके किसी तरीके से उतने सारे जितने इसकी लेंथ है उतने बराबर आप एक लूप चला के इसे फेच कर लीजिए। अगर आपने लूप नहीं पढ़ा तो मैंने पिछले वीडियोस में आपको लूप पढ़ाया है, प्लीज़ जाके एक बार उसे देख लीजिए और उसके बाद यहाँ पे स्टार्ट कीजिएगा, ठीक है। तो सबसे पहला तो मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा forEach loop को ही, या फिर चलिए पहले फॉर लूप से ही स्टार्ट करते हैं। मैंने फॉर लूप लिया तो मैं सबसे पहले इसका इनिशियलाइज करूँगा आई इक्वल टू जीरो से, तो इसका इंडेक्स क्या होगा जीरो से, तो मैंने जीरो से इसको इनिशियलाइज कर दिया, फिर सेमी कॉलन लगाया और उसके बाद आई लेस देन, लेस देन मैं कितना चलाऊंगा, मैं चाहता हूं कि इस लूप को मैं जीरो से लेकर इसके लेंथ तक चलाऊं। ओके, तो मैं क्या करूंगा, नेम डॉट लेंथ, ये देखिए यहाँ पे इसका हमने यूज कर ही लिया नेम डॉट लेंथ के थ्रू। तो लेंथ भी काफ़ी यूजफुल होता है डायनेमिक लेंथ निकालने के लिए, तो ये ऑटोमेटिकली आपके लूप को उतनी ही बार ही चलाएगा जितना आपके पास आइटम है। ओके, उसके बाद आई प्लस प्लस, कुछ नहीं करेंगे, सिंपल एक बार इसे प्रिंट कर देंगे, नेम लिखेंगे और यहाँ देखिएगा डायनेमिक काम बहुत अच्छा होता है कभी भी कुछ भी करने के लिए। अगर आप स्टैटिक करेंगे तो फिर आपको दिक्कत होगी होगी। अब मुझे देखिए यहाँ पे क्या चाहिए, नेम के हर इंडेक्स को प्रिंट करना है, तो उसके लिए मैं क्या करूँ, बार बार जीरो वन टू थ्री लिखूंगा, नहीं, ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ पे एक लूप चलाया है और लूप के ज़रिए ही मैं क्या कर रहा हूँ, जीरो से लेकर यहाँ पे इसकी लेंथ कितनी है, फाइव है, तो फाइव मतलब फोर तक, जीरो से लेकर फोर तक मैं इसको चलाऊंगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे लेस देन किया हुआ है। ओके, अगर आप इसे इक्वल टू करते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, वन माइनस करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसकी लेंथ कितनी होगी, फाइव, फाइव होगी, तो फाइव माइनस वन कितना होगा, फोर। तो जीरो से लेकर फोर तक कितने हो जाएंगे आपके टोटल, फाइव आइटम्स हो जाएंगे। तो ये फाइव टाइम एग्जीक्यूट होगा। तो बड़े ही आराम से आप कीजिए कि यहाँ पे जीरो की जगह आई लिख दीजिए, जो आपने यहाँ पे ट्रेवर्स करना है। ओके, अब इसे एक बार प्रिंट करते हैं।
तो ये रहा हमारा आउटपुट। ये ऊपर वाला इग्नोर कर दीजिएगा, पहला वाला। तो पहला क्या आया, कोड आया, फिर विद आया, फिर पटेल आया, फिर हंड्रेड आया, फिर वन पॉइंट टू आ गया। तो इसने हर एक आइटम को यहाँ पे फेच कर दिया। ओके, तो इसके अलावा एक FOREACH loop भी मैंने पढ़ाया था, उसको भी हम यूज़ कर सकते हैं, पर मैं अभी ज़्यादा लंबा नहीं खींचूंगा वीडियो को। और सिंपल जो सबसे अच्छा तरीका होता है लूप को फेच करने का, मैं आपको दिखा रहा हूँ। सो फ्रेंड, लूप को ट्रेवर्स करने का सबसे अच्छा तरीका होता है कि हम इसकी प्रॉपर्टी के थ्रू इसे ट्रेवर्स करें। जैसे कि आपको एक प्रॉपर्टी मिल जाएगी नेम डॉट FOREACH करके। FOREACH में क्या होता है, देखिए FOREACH में ये होगा कि आपके list में जितने भी वेरिएबल्स होंगे वो उनको निकाल के एक वैल्यू में असाइन कर देगा। तो हम यहाँ पे एक पैरामीटर बनाएंगे, पैरामीटर का नाम दे देते हैं चलिए वैल्यू, और उसके बाद करली ब्रेसेस ओपन और क्लोज कर देंगे और इसी के अंदर जो है हमारे सारे ऑपरेशन परफॉर्म हो जाएंगे। तो बहुत ही ईजिली क्या करेगा, वैल्यू के थ्रू ही आपको सारे आइटम्स दे देगा। तो आपके सारे आइटम किस में होंगे, वैल्यू में होंगे। जैसे कि आप पिछले वीडियोज़ में FOREACH वाला यूज कर सकते हैं, वो भी अलग मेथड है, ये भी अलग ही मेथड है, FOREACH के जैसा ही है, बस इतना है कि ये इसकी इनबिल्ट प्रॉपर्टी है और वो लूप एक यूनिवर्सल लूप है जो हम लूप वीडियो में पढ़े थे। ओके, अब जिसका आउटपुट देखते हैं, सिमिलर आउटपुट आ गया, सारे इसने जो है आइटम्स को ट्रेवर्स कर दिया विदाउट एनी इशू। ओके, तो इस तरीके से आप इसकी Fetching कर सकते हैं बड़े आराम से, एक एक आइटम को निकाल के कोई भी ऑपरेशन इसमें परफॉर्म कर सकते हैं। ओके फ्रेंड, तो आते हैं अपने अगले टॉपिक पे, add object at list. So friend, मैं चाहता हूं कि मैं किसी list में एक एक्स्ट्रा आइटम ऐड कर सकूं अपने अकॉर्डिंग। तो मैं क्या करूंगा, देखिएगा जरा ध्यान से, इसे कमेंट कर देते हैं। जैसे मेरे पास ये नेम है, नेम में चाह रहा हूँ मैं कुछ एक्स्ट्रा, कुछ अलग से मैं यहाँ पे ऐड कर दूँ, पर मैं यहाँ पे हार्ड कोडेड से नहीं करना चाहता, मैं इसे लिखना नहीं चाहता कुछ भी। तो इसके लिए सबसे अच्छा तरीका होता है कि आप इसकी प्रॉपर्टी यूज करें। तो आपको सबसे पहले list का नाम लिखना है, उसके बाद डॉट लगाना है और आपको इसमें एक प्रॉपर्टी मिल जाएगी ऐड करके। ओके, इसे आप क्लिक कीजिए और लास्ट में सेमी कॉलन से क्लोज कर दीजिए। और क्लोज करते ही आप यहाँ पे कुछ भी ऐड कर दीजिए, जैसे मैंने एडिशनल लिख दिया, एडेड लिख दिया, चलिए ये एडेड है, मैंने इसको एक्स्ट्रा ऐड किया है। तो एक बार क्या करते हैं कि दोनों को प्रिंट कर लेते हैं, ऐड करने से पहले और ऐड करने के बाद। और मैंने इसको ऐड करने के बाद भी प्रिंट कर लिया।
ओके, अब इसका आउटपुट देखते हैं एक बार। ये देखिए, जो पहला वाला आउटपुट आ रहा है वो आ रहा है इस प्रिंट स्टेटमेंट से, जो कि ऐड करने से जस्ट पहले ही है। तो उसमें क्या हुआ कि आपको फाइव आइटम्स ही दिख रहे हैं, छठा आइटम्स नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे जैसे ही मैंने इसको ऐड किया, ऐड करने के बाद ये आइटम आपको दिखने लगा एडेड। तो इस तरीके से आप एडिशन इसमें कर सकते हैं। बट ध्यान रखिएगा, ये सिर्फ रन टाइम के लिए होता है, आपको जो है ये प्रॉपर कहीं सेव मिलेगा नहीं। जैसे ही आप इसे कोड को इरेज कर देंगे ये आपका चला जाएगा। प्रॉपर रखने के लिए आपको स्टैटिक ही डिफाइन करना पड़ेगा या फिर आपको इसे डेटाबेस से फेच करना पड़ेगा। ओके, ठीक है। तो आते हैं अपने अगले टॉपिक पे कि रिमूव ऑब्जेक्ट फ्रॉम लिस्ट। जैसे हम ऐड करते हैं सेम काम हम कर सकते हैं रिमूव में भी। तो क्या करेंगे, पहले लिस्ट का नाम लिखेंगे, उसके बाद आपको एक प्रॉपर्टी मिलेगी रिमूव नाम से, ये रहा रिमूव। तो रिमूव करने के लिए एक कंडीशन है। कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि ये उसी आइटम को रिमूव करेगा जो पहले से ही एग्जिस्टेंस में है। जैसे कि मेरे पास इतने आइटम्स हैं इस टाइम, देखिए यहाँ पे आउटपुट में कोड है, विद है, पटेल है, हंड्रेड है, वन पॉइंट टू है और ये एडेड भी है जो हमने यहाँ पे ऐड कर रखा है। ठीक है, ओके। तो आप सिर्फ इन आइटम्स में से ही कुछ रिमूव कर सकते हैं। अगर आप चाहेंगे कि कुछ भी एक्स्ट्रा लिख दिया, चलिए लिख देते हैं कि नो दैट्स वाई, कुछ भी लिख दिया। अब इसे रिमूव करने की कोशिश करेंगे, कुछ नहीं होगा, कोई इफेक्ट नहीं आएगा, कोई एरर भी नहीं आएगा, कुछ भी नहीं होगा, ये है ही नहीं इसमें, रिमूव भी नहीं होगा। ठीक है, लेकिन आप जैसे जैसे कोई आइटम निकाला, जैसे मैंने कर दिया कि चलिए मैं कोड को ही हटाना चाहता हूँ, सिंपल कोड लिखा यहाँ पे और कोड को मैं रिमूव कर देता हूँ। अब आउटपुट देखिएगा, ये रहा। तो इसने सबसे पहले क्या किया, सबसे पहले इसने प्रिंट सिंपल प्रिंट किया जो कि एक इसका स्टैटिक लिस्ट है, तो इसने सारे आइटम दिख रहे हैं। उसके बाद इसने नेम को ऐड किया। एडिशन हमेशा लास्ट में होता है, कभी भी पहले नहीं होता, ये बात याद रखिएगा। तो इसने जो है 1.2 के बाद ही इसको ऐड किया, ओके। और उसके बाद क्या किया, मैंने कहा कि ऐसा है भाई साहब कि कोड को रिमूव कर दो ऐड करने के बाद, जितना भी हमने ऐड किया, अब यहाँ पे जाके कोड को रिमूव कर दो। तो इसने ढूंढा पहले लिस्ट में जाके क्या कोड नाम का कोई वेरिएबल या फिर कोई वैल्यू यहाँ पे है कि नहीं है, अगर है तो फिर रिमूव कर दो। तो इसने क्या कर दिया, कोड को रिमूव कर दिया और स्टार्ट किया विद से, विद पटेल हंड्रेड वन पॉइंट टू और एडेड। तो इस तरीके से आपका एडिशन एंड रिमूवल काम करता है, ओके।
तो आते हैं अपने अगले टॉपिक पे, clear the list. Okay, तो अब चाह रहा हूँ कि मैं पूरी के पूरी list ही क्लियर कर दूँ, सब प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाएगा। List डॉट वही तरीका है, आप सबसे पहले list का नाम लिखिए, उसके बाद आपको डॉट लगा के प्रॉपर्टी मिल जाएगी इसके अंदर, वो प्रॉपर्टी है आपकी क्लियर। आप एक बार इसे फिर से रन करते हैं और देखते हैं क्या आउटपुट आता है। तो पहला वाला प्रिंट स्टेटमेंट हमारा चल रहा है, तो उसमें हमें सारी वैल्यूज़ मिल रही हैं जो कि यहाँ पे दिख रही हैं, और इसने ऐड भी किया, रिमूव भी किया, लेकिन लास्ट में आके मैंने क्या बोल दिया कि क्लियर कर दो, जो कुछ भी किया है उसे सब क्लियर कर दो। उसके बाद लास्ट वाला ये मैंने प्रिंट कर दिया, तो प्रिंट से आपका आउटपुट क्या आया, एक एम्प्टी list, मतलब इसके अंदर अब कुछ भी नहीं है। ओके, तो इस तरीके से आपका ये list प्रॉपर क्लियर हो गया। तो इतने तो नॉर्मल इसके ऑपरेशन हैं जो कि list में आपको जानने ही जानने चाहिए। आगे चल के इसमें बहुत सारे ऑपरेशन जो है आपको सीखना पड़ेगा जो कि यूज़फुल होगा आपके ऐप डेवलपमेंट में। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि प्लीज़ इसे अच्छे से सीख लीजिए, क्योंकि आगे चल के यही एक टॉपिक बहुत ज़्यादा वाइडली यूज होगा जब आप ऐप वगैरह क्रिएट करेंगे। एग्जाम्पल मैं थोड़ा सा शॉर्ट एग्जाम्पल दे देता हूँ, जैसे कि आपको प्रोडक्ट ऐड करने हैं, आपको एक ई कॉमर्स वेबसाइट बनानी है या फिर ऐप बनाना है, तो उसमें आप वेरियस प्रोडक्ट ऐड करना चाहते हैं, जैसे mobile A mobile, B mobile, C mobile. तो आप उस मोबाइल को क्या करेंगे, list में ही रखेंगे और list में रख के ही उस पर ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। उसमें एडिशन करना है, रिमूव करना है, कार्ड में भेजना है, उसको कार्ड में ऐड करना है, जितना कुछ है सब कुछ आपको list में ही करना है। तो इसीलिए list को बहुत बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। ओके फ्रेंड, और बाकी जितने भी इसके एडवांस ऑपरेशन हैं, जब मैं list के एडवांस टॉपिक को कवर करूंगा उसमें मैं आपको डिटेल समझाऊंगा। Okay, so friend, I hope you understand. Thanks for watching our YouTube channel. Please like and subscribe our channel and press the bell icon for the latest update. Thank you.